तो दोस्तों आप सभी का स्वागत है मिशन वर्दी बैच में। जल्दी से सभी लोग लाइव क्लास में जुड़ जाएंगे। सभी को गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। और आज भी मैं आप सबों के बीच बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेकर आया हूं, जो कि सारे प्रश्न किसी ना किसी बुक से सेलेक्ट करके आप सबों के बीच लेकर आया हूं। और सारे प्रश्न आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है और सारे प्रश्न ट्रिक के माध्यम से भी है और मैथ का भी प्रश्न है, Hindi और जी के सारे विषयों का प्रश्न है, जहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं उन सारे विषयों का प्रश्न है। तो जल्दी से सभी लोग लाइव क्लास में जुड़ जाएंगे। सभी को गुड मॉर्निंग भाई, गुड मॉर्निंग। तो चलिए दोस्तों आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले सभी लोग वीडियो को लाइक कर वीडियो को शेयर कर देंगे, ताकि जो भाई बहन आपके अभी तक लाइव क्लास में नहीं जुड़े वो तुरंत जुड़ जाएं। सभी लोग वीडियो लाइक कर और शेयर कर देंगे। तो चलिए दोस्तों आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों पहला प्रश्न है कि एलोरा गुफाओं का निर्माण कराया था। तो एलोरा गुफाओं का निर्माण कराया था किसने? तो राष्ट्रकूटों ने कराया था। और ये प्रश्न कई बार आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट है मेरे भाई। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो कृष्ण प्रथम ने कराया था, ठीक है। और ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है, बिहार पुलिस में पूछा भी गया है, मध्य निषेध, हर एग्जाम में आपके यह प्रश्न पूछा गया है। तो यह प्रश्न आप सबके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि तंजौर का राज्य राज राजेश्वर मंदिर किस देवता को समर्पित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें तो वहां पे यह प्रश्न आपको देखने को मिल जाएगा। और ये आपके हर एग्जाम में प्रश्न पूछा जा रहा है। तंजौर का राज राजेश्वर मंदिर किस देवता को समर्पित है? तो शिव जी का समर्पित है, यानी कि भोले शंकर का समर्पित है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं कि इसके शासनकाल में सबसे अधिक मंगोल आक्रमण हुआ। कि इसके शासनकाल में सबसे अधिक मंगोल आक्रमण हुआ तो अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में हुआ था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं मेरे भाई। देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि तराइन का द्वितीय युद्ध में किसने किसको पराजित किया? तराइन का द्वितीय युद्ध में किसने किसको पराजित किया? तो मोहम्मद गौरी ने पृथ्वी राज को पराजित किया, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वेरी इंपॉर्टेंट। मैं प्रश्न सारे प्रश्न को छांट कर लाया हूं और किसी ना किसी एग्जाम में पूछा गया है प्रश्न, वो सारे प्रश्न भी लेकर आया हूं। तो एकदम शुरू से अंत तक क्लास में बने रहिएगा। नेक्स्ट प्रश्न क्या है मेरे भाई आपका? तो नेक्स्ट प्रश्न है कि इबन बबूता कहाँ से आया था? ये भी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ये भी कई बार पूछा जा चुका है। इबन बबूता कहाँ से आया था? तो मोरक्को से आया था। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि लोधी वंश का संस्थापक कौन था? तो लोधी वंश का संस्थापक कौन था? तो बहलोल लोधी था। और इसके पहले जो बिहार पुलिस एग्जाम हुआ है उस एग्जाम में यह प्रश्न आपके पूछा गया था। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं मेरे भाई। नेक्स्ट प्रश्न है कि अलाई दरवाजा किसका मुख्य द्वार है? तो आप लोग शुरू से अंत तक बने रहिए, क्लास छोड़ के मत जाइए, क्योंकि यह सेशन आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है। अलाई दरवाजा किसका मुख्य द्वार है? तो कुतुब मीनार का। इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है, कई बार पूछा जा चुका है। तो नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि किस सुल्तान ने अपनी आत्मकथा लिखी? ये भी प्रश्न आप सबके लिए इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, क्योंकि ये भी प्रश्न कई बार और कई सेटों में मैंने इस प्रश्न को देखा है, तभी मैं आप सबों के बीच लेकर आया हूँ। किस सुल्तान ने अपनी आत्मकथा लिखी है? तो फिरोज तुगलक, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं मेरे भाई। नेक्स्ट प्रश्न है कि किस मुस्लिम शासक के सिक्के पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी? देखिए दोस्तों ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है और इस प्रश्न को आप लोग स्टार डाल लीजिए, क्योंकि ये प्रश्न पूछा जा चुका है कई एग्जामों में। किस मुस्लिम शासक के सिक्के पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है? तो मोहम्मद गौरी, ठीक है, मोहम्मद गौरी। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि पानीपत की दूसरी लड़ाई किसके बीच हुई थी? पानीपत की दूसरी लड़ाई किसके बीच हुई थी? तो अकबर और हेमू के बीच हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो पंद्रह से छिहत्तर में हुआ था। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि जिंदा पीर के नाम से किसे जाना जाता है? तो जिंदा पीर के नाम से किसे जाना जाता है? तो औरंगजेब को जाना जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है। जिंदा पीर के नाम से किसे जाना जाता है? तो अंग्रेज को जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है कि तानसेन का मकबरा कहाँ है? वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये बिहार से संबंधित और बिहार से संबंधित आपके एग्जाम में प्रश्न पूछे ही जाएंगे, तो ये सब के आपके लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तानसेन का मकबरा कहाँ है? तो ग्वालियर में। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पे किस हो जाएगा, किस अभियान का समय अचानक बारूद में विस्फोट हो जाने के कारण शेर शाह की मृत्यु हो गई? शेर शाह की मृत्यु हो गई तो कलिंग अभियान के समय। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। दिल्ली का पुराना किला किसके द्वारा बनाया गया? तो दिल्ली का पुराना किला किसके द्वारा बनाया गया? तो शेरशाह के द्वारा बनाया गया। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि शाहजहां का मूल नाम था, तो शाहजहां का मूल नाम क्या था? खुर्रम था, ठीक है, खुर्रम, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। दारा शिकोह को किसने शाह इकबाल एवं शाह बुलंद की उपाधि दी थी? तो किसने दी थी? तो शाहजहां ने दिए थे। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या है आपका कि किस शासक का काल संगमरमर का काल कहलाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है, ये प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि शासक का काल संगमरमर का काल कहलाता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शाहजहां, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, अकबरनामा किसने लिखा है? तो अकबरनामा किसने लिखा है? तो अबुल फजल। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि जहांगीर को कहाँ दफनाया गया है? तो जहांगीर को कहाँ दफनाया गया है? तो लाहौर में दफनाया गया है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि भारतीय सशस्त्र सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो भारतीय सशस्त्र सेना का सर्वोच्च कमांडर कौन होता है? तो राष्ट्रपति होते हैं।
नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि राष्ट्रपति के पद के उम्मीदवारों को चुनाव प्रचार हेतु कितने दिन का समय मिलता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये भी प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दो सप्ताह का समय मिलता है। नेक्स्ट प्रश्न है, वित्त विल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति आवश्यक है? तो विल वित्त विल के लिए किसकी पूर्व स्वीकृति है? तो राष्ट्रपति की है। ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया था। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि संसद के सदस्यों को बुलाने की शक्ति किसके पास है? तो संसद के सदस्यों को बुलाने की शक्ति किसके पास है? तो राष्ट्रपति के पास है। नेक्स्ट प्रश्न क्या है मेरे भाई, आपका युद्ध की घोषणा या शांति का फैसला करने में कानूनी रूप से सक्षम है, तो कौन सक्षम है? तो राष्ट्रपति सक्षम है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि उपराष्ट्रपति अपने मत का प्रयोग कब करता है? तो उपराष्ट्रपति अपने मत का प्रयोग कब करता है? जब मत बराबर होने की स्थिति में उपराष्ट्रपति अपने मत का प्रयोग करते हैं, यानी कि दोनों इस पार्टी का जब मत बराबर मिले, वोट बराबर मिले, उस स्थिति में उपराष्ट्रपति अपने मत का यानी वोट का प्रयोग करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं, भारतीय संसद के ऊपरी सदन को कहा जाता है। तो भारतीय संसद के ऊपरी सदन को क्या कहा जाता है? राज्यसभा कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? भारत के किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय सबसे अधिक है? तो गोवा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में किस विधि का उपयोग किया जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में आ चुका है। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना में किस विधि का उपयोग किया जाता है? तो उत्पत्ति गणना और उत्पत्ति गणना विधि, आय और विधि, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का है? तो भारत की राष्ट्रीय आय में सर्वाधिक योगदान किस क्षेत्र का है? तो तृतीय का है, ठीक है। और कम पूछ दे आपसे तो प्रथम क्षेत्र का है, ठीक है। अगर आपसे कम पूछे तो प्रथम क्षेत्र और अधिक पूछे तो तृतीय। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए राष्ट्रीय आय को भाग दिया जाता है। तो प्रति आय, प्रति व्यक्ति आय निकालने के लिए राष्ट्रीय आय को भाग किससे दिया जाता है? तो देश की कुल जनसंख्या से भाग दिया जाता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि कौन सा क्षेत्र भारत के सकल घरेलू उत्पादन जीडीपी को सर्वाधिक योगदान देता है? तो जीडीपी को सर्वाधिक योगदान कौन देता है? तो तृतीय क्षेत्र देता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, किसी राष्ट्र के राष्ट्रीय आय होते हैं, किसी राष्ट्र के राष्ट्रीय आय क्या होते हैं? उत्पादन कार्यों का योगफल होता है, ठीक है। उत्पादन कार्यों का क्या होते हैं? योगफल होते हैं। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न है कि भारत के किस राज्य को भारत का इथियोपिया कहा जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न हो जाता है और ये एग्जाम में आपका पूछा जा चुका है। भारत के किस राज्य को भारत का इथियोपिया कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश को कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि किन देशों की मुद्रा प्रायः हार्ड करेंसी होती है? किन देशों की मुद्रा प्रायः हार्ड करेंसी होती है? तो विकसित देशों की, विकसित देशों की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा चलाना कहलाता है। सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा चलाना क्या कहलाता है? तो विमुद्रीकरण कहलाता है, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं मेरे भाई कि पृथ्वी पर दिन रात की अवधि समान होती है। तो पृथ्वी पर दिन रात की अवधि समान होती है कहाँ पे? तो भूमध्य रेखा पर। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वेरी इंपॉर्टेंट है, यह प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। आप लोग शुरू से अंत तक क्लास में बने रहिएगा क्योंकि आपके Hindi का भी प्रश्न है प्लस मैथ का भी प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि पृथ्वी को उसके काल्पनिक अक्ष पर घूमने को क्या कहते हैं? पृथ्वी को उसके काल्पनिक अक्ष पर घूमने को क्या कहते हैं? घूर्णन कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? घूर्णन कहते हैं। पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य सर्वाधिक दूरी किसके दौरान होती है? तो पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य सर्वाधिक दूरी किसके दौरान होती है? तो अपसौर, ठीक है, अपसौर के, ठीक है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि बिहार पुलिस के एग्जाम में ये प्रश्न आपके पूछा गया था। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है कि वेदों की ओर शरण लो, इस आदर्श वाक्य को किसने प्रतिपादित किया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है मेरे भाई, वेरी इंपॉर्टेंट है। वेदों की ओर शरण लो, इस आदर्श वाक्य को किसने प्रतिपादित किया था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न क्या है? राम और रहीम एक ही ईश्वर के दो अलग अलग नाम है, ये कथन किसका है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार पूछा जा चुका है। राम और रहीम एक ही ईश्वर के दो अलग अलग नाम है, यह कथन किसका है? तो कबीर दास का है, ठीक है, ये कबीर दास का है। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या है कि यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर जाते हैं तो जी का मान क्या होता है? घटता है, बढ़ता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि ये भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग स्टार डाल लीजिए इस प्रश्न पर, ठीक है। यदि हम भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर जाते हैं तो जी का मान क्या होता है? बढ़ता है। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। शरीर का वजन, शरीर का वजन ध्रुवों पर अधिक होता है, आपसे प्रश्न पूछ देता है, ठीक है, ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है, स्टार दोनों पर डाल लो मेरे भाई क्योंकि ये प्रश्न आपके एग्जाम में आ सकता है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि पहाड़ी पर चढ़ता एक व्यक्ति आगे की ओर झुक जाता है क्योंकि, पहाड़ी पर चढ़ता एक व्यक्ति आगे की ओर झुक जाता है क्योंकि, तो अस्थायित्व बढ़ाने के लिए, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न है कि लोहे की कील पारे।
यहाँ पारे होगा, लोहे के कील पारे में क्यों तैरती है, यहाँ पर मिस्टेक है, पारे में क्यों तैरती है जबकि यह पानी में डूब जाती है। तो लोहे की कील पारे में क्यों तैरती है जबकि यह पानी में डूब जाती है? तो लोहे का घनत्व पानी से अधिक पारे से कम होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो पाँच जून को मनाया जाता है। और मैंने पर्यावरण दिवस से संबंधित इंपॉर्टेंट प्रश्न भी छः करवा चुका हूं। अगर आपने वह सेट सारे नहीं देखे हैं तो जाकर प्लेलिस्ट बना हुआ है, वहाँ सारे सेट को देख लीजिए, क्योंकि हर सेट में इंपॉर्टेंट प्रश्न और आपके एग्जाम के व्यू से सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है कि शाहनामा का लेखक कौन है? शाहनामा का लेखक कौन है? तो फिरदौसी, ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, शाहनामा का लेखक कौन है? फिरदौसी। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग चलते हैं Hindi के प्रश्नों की तरफ, ट्रिक के माध्यम से देखेंगे। तो आप सभी तैयार हैं Hindi के प्रश्नों को देखने के लिए? तो जल्दी से सभी कॉपी कलम लेकर बैठ जाएंगे ताकि आप नोट कर सके इस प्रश्न को, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न यही है कि आज का जो है हम लोग का Hindi का क्या है, रहीम। रहीम के द्वारा लिखी गई रचनाएं, कविताएं जो भी है उनके बारे में हम लोग देखेंगे और ट्रिक के माध्यम से देखेंगे, क्योंकि आपको ये भी पता होना चाहिए कि इतनी सारी चीज़ों को आप कैसे याद कर सकते हैं, ये आपके लिए दिक्कत है, इसलिए मैंने आप सबों के लिए ट्रिक लेकर आया हूँ और बहुत ही आसान ट्रिक है, तो आप आसानी से याद कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले आपको याद क्या रखना है कि रहीम कह रहे हैं, रहीम बोल रहे हैं रास सिंगार फुट शोभा। रहीम क्या बोल रहे हैं? रास सिंगार फुट शोभा, ठीक है, तो आपको याद रहेगा। रहीम क्या बोले? रास सिंगार फुट शोभा। तो यहाँ रहीम से तो रहीम जिसमें लगा होगा वह रहीम जी का क्या होगा, रचनाएं दो हो जाएंगे। तो यहाँ हो जाएगा रहीम दोहावली, रहीम रत्नावली, रहीम सतसई, रहीम चंद्रिका, रहीम विनोद, रहीमन शतक, रहीम कवितावली और रहीम विलास। ये सारे रहीम से संबंधित है, तो, तो इसको तो याद करना ही नहीं है क्योंकि ये आपको ऐसे ही याद रहेगा। कुछ यहाँ से आपको याद कर लेना है जो कि आपके एग्जाम में यहाँ से पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ से आप रास से याद कर लेंगे, रास पंचाध्यायी, और ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। श्रृंगार सतसई, ठीक है, फुटकल, यहाँ से याद कर लेंगे आप लोग। और ये सारे प्रश्न क्या हो जाते हैं आप सबके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो ये ट्रिक के माध्यम से आप सभी याद कर लेंगे क्योंकि ये ट्रिक आप सबके लिए बहुत ही अच्छा होगा और आपको याद करने में हेल्प करेगा। तो उम्मीद करता हूँ ये ट्रिक आप सबको अच्छा लगा होगा। अब चलिए दोस्तों हम लोग चलते हैं मैथ के प्रश्नों की तरफ। आप सभी तैयार हैं मैथ को प्रश्न को बनाने के लिए, तो सभी चलिए नेक्स्ट प्रश्न की तरफ चलते हैं।
देखिए नेक्स्ट प्रश्न है कि दूध के भाव में 20% कमी हो जाने से यदि परिवार का मुखिया उतना ही दूध पर खर्च करे तो वह कितने प्रतिशत दूध की मात्रा अधिक ले सकता है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा गया है। प्रश्न यही कह रहा है और ये ऐसे प्रश्न आपके एग्जाम में आते भी हैं। दूध के भाव में 20%, ये परसेंट कर लीजिए, परसेंट कमी हो जाने से यदि परिवार का मुखिया उतने ही दूध पर खर्च करे तो वह कितने प्रतिशत दूध की मात्रा अधिक ले सकता है। तो दोस्तों आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, बीस परसेंट का मान क्या होता है, एक बटा पाँच होता है। बीस परसेंट का मान क्या होता है, एक बटा पाँच। तो यहाँ दोस्तों देखिए पहले क्या था, पाँच था, और ये पाँच से घटकर क्या हो गया, एक कम हुआ है तो पाँच से घटकर क्या हो गया, चार। लेकिन वह परिवार है जितना पहले खर्च करता था उतना ही अभी भी खर्च कर रहा है, ठीक है। यानी पाँच पहले खर्च कर रहा था तो अभी भी वह पाँच ही खर्च करना चाहता है, लेकिन वह एक रुपया कम हो चुका है। तो कम कितना हुआ है अब यहाँ से देख सकते हो मेरे भाई, यहाँ से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। देखिए ये एक रुपया अधिक अभी और खर्च कर रहा है, परिवार कितना खर्च कर रहा है, एक अधिक खर्च कर रहा है, कितने पे, तो चार पे। तो यहाँ से आप निकाल लीजिए परसेंटेज, आसान एस से आसान और कुछ नहीं हो सकता है, और सौ से गुना कर दीजिए और पच्चीस चौका सौ, तो कितना परसेंट, पच्चीस परसेंट। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, और इस प्रश्न को भी आप सभी बनाएंगे, उम्मीद करता हूँ इस प्रश्न को आप सभी बनाएंगे। किसी वार्षिक प्रतिशत दर से किसी राशि पर दस वर्षों का साधारण ब्याज मूलधन का साठ परसेंट होगा, तो आप बताइए दर क्या होगा। आप सभी कमेंट करेंगे और इस प्रश्न को बनाने की कोशिश करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ इस प्रश्न को आप सभी बनाएंगे जल्दी से और राइट आंसर बताएंगे। तो दोस्तों आपको तो ये पता होगा दर का सूत्र क्या होता है। दर का सूत्र होता है आर गुना टी और बराबर साधारण ब्याज होता है। साधारण ब्याज लिख देते हैं, ये साधारण ब्याज एस बी, आप ऐसे ही समझ जाइएगा। तो दोस्तों यहाँ देखिए साधारण ब्याज ये हो गया, ठीक है। तो यहाँ आर का मान आपसे पूछा है और आपसे क्या कह रहा है, टी दिया है और साधारण ब्याज, तो आप इस मान को रख दीजिए। आर नहीं दिया तो आर गुना यहाँ पर क्या दिया है, टी का मान दस दिया है और बराबर यहाँ कितना दिया है, साठ दिया है, ठीक। यहाँ साधारण ब्याज क्या दिया है, साठ परसेंट, तो साठ। अब इससे गुना कर दीजिए तो दस से भाग दे देंगे तो क्या हो जाएगा, दस छक्का साठ, तो परसेंट कितना आ गया, छः परसेंट। Are का मान कितना आ गया, छः परसेंट, यहाँ परसेंट रहेगा ही, तो कितना बच गया, छः परसेंट, तो इसका मान छः परसेंट हो गया, ठीक है। सबसे आसान है, कम समय में आप आसानी से बना कर निकल जाएंगे अगले प्रश्न की तरफ, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने और इस प्रश्न को आप सभी बनाएंगे, सभी कमेंट करेंगे और राइट आंसर बताएंगे ये इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी बनाएंगे इस प्रश्न को और राइट आंसर मुझे बताएंगे। प्रश्न यही करा किसी वस्तु को 540 में बेचने पर उतनी हानि होती है जितना उसे सात सौ में बेचने पर लाभ तो वस्तु का क्रय मूल्य बताएं। तो आप वस्तु का क्रय मूल्य बता सकते हैं, इस प्रश्न को बना सकते हैं, तो बनाइए और राइट आंसर बताइए। प्रश्न यही कह रहा है कि पहले किसी वस्तु को 540 में बेचा जाता है तो उतना ही हानि होता है जितना इसे 750 में बेचा जाता है, यानी कि इसको 540 में बेचने पर जितना हानि हो रहा है उतना अगर हम 750 में बेचे उतना इसको क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है उतना ही, ठीक है। तो क्रय मूल्य है, तो क्रय मूल्य आपसे निकालने के लिए बोला है, तो क्रय मूल्य आप आसानी से निकाल सकते हैं। इन दोनों को जोड़ दीजिए, दो से भाग दे दीजिए, आपका क्रय मूल्य निकल कर सामने आ जाएगा। तो दोनों को जोड़ दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, यहाँ देखिए पचास और चालीस कितना हो जाएगा नौ, और सात पाँच बारह, और इसमें हम क्या करेंगे बारह सौ नब्बे आ गया, जोड़ने पर दो से भाग दे देंगे, बारह सौ नब्बे जोड़ने पर आया तो जोड़ने पर आपका कितना आ गया बारह सौ नब्बे, और दो से भाग दे दीजिए तो छः, और पैंतालीस दूनी नब्बे, छः सौ पैंतालीस, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, और इस प्रश्न को आप बनाएंगे। सभी प्रश्न यही कह रहा है कि संख्याएं जीरो पॉइंट वन टू, उसके बाद दिया है जीरो पॉइंट वन और जीरो पॉइंट टू वन एवं आठ का चौथा समानुपाती है। तो आपको चौथा समानुपाती बताना है, आप सभी बताएंगे चौथा समानुपाती क्या होगा। प्रश्न यही दिया है आपका जीरो पॉइंट वन टू दिया है, फिर जीरो पॉइंट टू वन दिया है, उसके बाद एट दिया है, और ये ये चौथा आपको मान लीजिए कुछ नहीं है तो एक तो इसका मान बताना है, आप सभी बताएंगे कैसे बनेगा। तो आप तो ये जानते हैं कि कैसे बनता है, ये इसका होता है मान और ये इसका मान होता है, तो वैसा ही कर दीजिए। तो जीरो पॉइंट वन टू गुना एक्स कर सकते हैं हम, जीरो पॉइंट वन टू गुना एक्स कर सकते हैं, और इसको हम कर सकते हैं जीरो पॉइंट टू वन गुना आठ, इसको काट सकते हैं। दशमलव दो अंक के बाद दो अंक के पहले दशमलव, इसमें भी दो अंक के पहले, तो ये दोनों कट जाएगा। अब यहाँ से काटेंगे, देखिए तीन से काटिएगा तो कितना, चार से ही काट दीजिए, तो चार से काटेंगे तो ये तीन हो जाएगा, चार से काटेंगे तो दो हो जाएगा, ये तीन से काटेंगे तो सत्तर इक्कीस, तो सात दूनी चौदह, यानी कि एक्स का मान कितना आ गया चौदह आ गया। इसका राइट आंसर क्या हो गया आपका चौदह हो गया। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, और इस प्रश्न को भी आप सभी बनाएंगे, और क्योंकि ऐसा भी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाता है, तो उम्मीद करता हूँ इस प्रश्न को आप सभी बनाएंगे, सभी राइट आंसर बताएंगे। इस प्रश्न को आप कैसे बनाएंगे जल्दी से बताइए, ए का स्थान बताना, ठीक है, दो तीन चार पाँच आठ ए दिया है, तो और ये संख्या क्या है, ये संख्या जो है ये दो से विभाजित है, तो आपको ए का स्थान का मान बताना है। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी बताएंगे ए का मान क्या होगा। सभी का कमेंट आना चाहिए, क्योंकि इससे आसान तो प्रश्न कोई हो ही नहीं सकता है। तो आप सभी कमेंट करेंगे और राइट आंसर बताएंगे।
देखिए दोस्तों, किसी भी संख्या में अगर हम भाग देते हैं, अगर उसका इकाई का स्थान क्या हो, दो चार छः आठ और जीरो हो, तो वह संख्या क्या होता है, दो से विभाजित होता है। तो ऑप्शन में देख लीजिए जीरो दिया है, तो अगर हम एक जगह पर जीरो रख देंगे तो ये संख्या दो से विभाजित हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। भाग देने का और गति करने का जरूरत नहीं है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न आपको यहाँ पर दिया और इसको कहा है इकाई का अंक बताएं। इस सभी को गुना करके क्या आप इकाई का अंक बता सकते हैं? और एग्जाम में क्या आप गुना करने जाएंगे? आप हमसे बताइए क्या एग्जाम में आप गुना करने जाएंगे? देख लीजिए इतना को आप सभी को गुना करना है और आपको क्या बताना है, इकाई का अंक बताना है, यानी कि गुना करने के बाद जो आपका मान आएगा तो उसका इकाई का अंक बताना है। तो क्या आप एग्जाम में गुना करने जाएंगे? नहीं जाएंगे। और देखिए आप ऐसे तो गुना नहीं करेंगे, पाँच से करेंगे आठ में तो आठ पाँच चालीस, ठीक, फिर यहाँ जीरो से करेंगे तो जीरो, और जीरो में तीन से करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन होगा। तो ऐसे दिमाग मंद हो रहा है, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि जब भी आपको किसी संख्या में गुना करना हो और इकाई के स्थान पर अगर आपको जीरो दिख जाए तो आप सीधा समझ जाइए कि वह संख्या को आप कितना ही से गुना कीजिएगा ना तो इकाई का स्थान जीरो ही आएगा। तो इसको गुना करने की कोई तो ज़रूरत ही नहीं, ऑप्शन सीधे देख लेंगे डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि इसका राइट आंसर जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमको दिख रहा है कि जीरो दिया है। अगर हम जीरो में किसी भी संख्या से गुना करते हैं तो हमारा मान जीरो ही आएगा, तो इसका राइट आंसर इकाई का अंक जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये प्रश्न आप सबको कैसा लगा, आज का क्वेश्चन आप सबको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। और दोस्तों अधिक से अधिक संख्या में आप सभी जुड़िए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, अभी तक लाइक नहीं किया तो, ताकि मैं भी अधिक से अधिक प्रश्न आप सबों के बीच लेकर आऊँ, ठीक है। सारे प्रश्न सेलेक्टेड प्रश्न और मैथ का भी प्रश्न और अधिक लेकर आऊँ, Hindi का भी और प्रश्न लेकर आऊँ, ठीक है। तो आप लोग भी वीडियो को लाइक कीजिए, अभी तक नहीं किया तो और वीडियो को शेयर कीजिए, ठीक है।
दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Bihar Madhya Nished EXAM 2023 के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन का है। आपको बता दें कि इस बुक में आपको 20 प्रैक्टिस सेट देखने को मिल जाएंगे, प्लस 2000 बहुविकल्पीय प्रश्न भी देखने को मिलेंगे और 3 मॉडल पेपर भी देखने को मिलेंगे। साथ ही इस बुक में प्रैक्टिस सेट मिल जाते हैं, जो कि आपके एग्जाम के व्यू से सारे प्रैक्टिस सेट इंपॉर्टेंट होते हैं, सारे प्रश्न महत्वपूर्ण होते हैं। तो दोस्तों आप भी चाहते हैं कि मध्य निषेध में आपका भी सीट एक पक्का हो, तो इस बुक को ऑर्डर करना चाहते हैं तो इस बुक को तुरंत ऑर्डर करिए और अपनी पढ़ाई को बेहतर बनाइए और मध्य निषेध में एक सीट पक्का कीजिए। तो दोस्तों देर क्यों की है, तुरंत जाइए, डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, वहां से आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं, या ऑफलाइन लेना चाहते हैं तो किसी भी दुकान पे जाकर आप इस बुक को ले सकते हैं और मध्य निषेध में अपना एक सीट पक्का कर सकते हैं।
तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।